हेलो गाई इस में प्रीयंक आपका मेरे किचन में स्वागत है चलिए वीड़ियो स्टार्ट करते हैं आज हम मतर पनीर पराठा बनाएंगे देखे मैं ये गेउ का आठा ले रखा है इसमें नमक डाल देते हैं देखिए ये हींग है, ये हरा धनिया है, देखिए हमने ये हरा धनिया डाल दिया, ये आजवाइन हमने डाल दिया, देखिए हमने ये फर्चुन तेल डाल दिया एक चिममच, अब आठा गूद के हम तयार करेंगे अपना, अब इसमें हम पानी डालेंगे, देखिए हमने पानी डाल दी इसमें आटे को गूत चेम तयार कर लिए आच्छे से मिला लेंगे इसक नरम आटा होना चाहिए देखिए कोई भी पाराधा बनाना है आटा नरम रहता है बहुत अच्छे से बनके हमारे पाराधे स्थेमारे तयार होते हैं अब इसे हम रिष्ट के लिए रख देने 10 मीट के लिए देखिए हम हारा मिर्च और लैसुन कि आज हमने काटके रखा है इन सब चीजों को हम बारीक डालके काट लेंगे बारीक काटने से यह रहता कि हमारे पाराथे अच्छे से बन पाते हैं नहीं तो बारीक नहीं रहेगा तो फटने के चांस होते हैं इसमें डालके हम इसे बारीक काट लेंगे देखें हमने बारी काट लिया है इसमें अब इसे में हम मतर को भी डालके इसको भी हम इसी से बारी काट लेंगे क्योंकि हम पेश्ट नहीं तयार करेंगे इसका इसको भी हम ऐसे ही काट के तयार कर लेंगे, देखिए हमने मटर को भी बारी, इसको हमने काट लिया है, अब इसको हम निकाल लेते हैं, हम अपने पनीर को कद्दुकस कर लेंगे, देखिए हमने धनिया पाउडर डाल रखा है, इसमें हम ओलो, देखिए, आब इसमें हम जीरा पाउडर डाल देंगे, देखिए हमने चाक मसाला ले रखा है, देखिए ये हमने नमक ले रखा है देखिए ये हमने कस्मीरी लाल मिर्स ये कलर के लिए होता है तीखा नहीं होता देखिए अब मसालों को हम अच्छे से मिला देते हैं ये हमने जो मटर डाला है सब मसाले अच्छे से मिला के हम तयार कर देते हैं ये हरदनिया है अच्छे से पनीर और मटर अच्छे से मिला देते हैं, देखिए हमने अच्छे से मिलागे तयार कर दिया है, अब हम अपना पराठा बनाना स्टार्ट करेंगे, देखिए आठा सेट हो गया है हमारा, अब हम पराठा बनाना स्टार्ट करेंगे, देखिए आठे में से हम निकाल लेते हैं, ऐसे जैसे देखे ऐसे करके हमें बड़ा बड़ा हम पाट ले लेते हैं हम पराठा बनाना शुरू करेंगे हमारा मतर और पनीर रेडी है हम बनाना शुरू करते हैं देखे ऐसे इसे करते हुए हम गोल करके यह जो हमारा मेटर इसे हम ले देंगे मटर पनीर इसे अच्छे से हम ऐसे करते हुए शील कर देंगे देखे ऐसे ही करते हुए हम अपने पराठे को तयार करेंगे देखे ऐसे हम इसे वे कर दिया यह कर देदा है अब इसे हम बेल के तयार करेंगे देखे इसे ऐसे ही करते हुए से मैं बढ़ा कर लेना हमने आठा लगा रख रहा है अब इसे हम बेल के तयार करेंगे अपने पराठी को देखे ऐसे ही करते हुए हैं अपने पराठी को बेल के तयार कर लेंगे देखे हमारा पराठा तयार हो गया है ऐसे ही और बना लेंगे हम पर आठे दूसरे को भी हम दिखा देते हैं आपको ऐसे ही करते हुए देखिए अब इसमें 20 में हम डाब लेंगे अपने मटर और पनीर को देखिए ऐसे ही घुमाते हुई से हमें अंदर के तरफ कर देना है और उसके बाद से हम इसे ऐसे करते हुए सील करेंगे देखिए अब इसे हम बेल के त्यार कर लेंगे देखिए इसे भी हम बेल के ऐसे ही त्यार कर लेंगे ऐसे ही सारे पराठे हम बना के तयार कर लेंगे, खाने में बहुत टेस्टी लगता है, ऐसे ही पराठे, देखिए, दूसरा पराठा भी हमारा बन गया, ऐसे ही पराठे, देखिए, ऐसे ही हम अपने सारे पराठे तयार कर लेंगे, देखे, हमने अपने पराथे तयार लिए हैं हमने तावा रख दिया है, गरम उने के लिए चुले पे थोड़ा सा इस पे अप़्या हम तेल डालेंगे देखे, तवा गरम हो गया इस पे हम अपने पराथे डालेंगे देखिए इसे हम पलाट देते हैं पराठो कोपनी देखिए शिख्या है हमारे पराठी इस पेम पेल लगा देते हैं देखिए अभी इसको हम दुझने साइब पलाट देते हैं और इधर लगने तेल लगा रेइंगे देखिए अच्छे से इसे हमें मिला देना इसके देखिए इधर भी हम अच्छे से लगा दिया देखिए इधर भी हम इसे पलाद देते हैं देखिए कितने अच्छे से हमारे पराठे सिख चुते हैं देखिए पराठे हमारे तयार हो गया है अब इसे हम उतार लेते हैं हम दूसरा पराथा डाल देते हैं इस पर देखिए एक साइड शिग्या है दूसरे साइड से प्लार देते हैं देखिए अब इधर हम हलका हलका सा तेल लगा देते हैं हमें फर्चुन का तेल लिया हुआ है देखिए अच्छे से इसे हमें ला देना है कि देखिए हमने दूसरे साइड प्लाट्ची दूसरे साइड दे लागा देते हैं अच्छे से इसे थे लागा देंगे ऐसे ही हम अपने सारे पराठे तैयार करने। अगर आपको रेश्पी समझ में आएं website, वीडियो को लाइक करें शर्टाइब करें ज्यादे से ज्यादा शेयर करें अब भरको तोड के दिखाते हैं अभी है आपको देखिए हमारे पराठे